और हावी रहेगा और डिसकेशन पॉइंट है वो है कल शाम का एप्रिल का इंफलेशन का जो नंबर आया है काफी जबदस्त एक्सपेक्टेशन थी भी कि बढ़ेगा और वही बढ़ात हमने देखी लेकिन क्या वर्स इंदर प्राइस है अपने यूएस के इंफलेशन नंबर इस पॉइंट की उपर क्वेशन करते हुए गरिमा डिरेक्ली रेफरेंस लेते हैं कल शाम के इंफलेशन नंबर से और आपसे जानते हैं क्या आपको लग रहा है कि ये इंफलेशन बैक्वर्ड लुकिंग डेटा है इसके बाद बहुत सारी प्रोड़क्स जो है एक्चुल 47, 50 के करीब हमारा खुद का नंबर 766 के करीब था तो हमको बहुत जादा अपसाइट सप्राइज नहीं लगा इस पर अभी इसके आगे चलते हैं इसका जो इंफाक्ट सबसे जादा है वो किया है कि इंफाक्ट फ्यॉल प्राइज हाइक का है आठ से नौ टक्के के करीब आ उसके अलावा आपके जो फूट प्राइजेस थे बिकोज ग्लोबल मार्केट बहुत ही जादा टाइट है फिलाल, वीट के प्राइजेस, बार्ली, मेज और इन सब क्मोड़िटी प्राइज जिसमें ग्लोबल शॉर्टेज है उसका डुमेस्टिक प्राइजेस में भी प्राइजेस में ग्लोबल डिमांड पे काफी जादा क्वेस्टन आ रहे हैं कल भी आपने सुना होगा कि ओपक ने ग्लोबल ओल ओल दिमांड फोकास कट किया अगर आप लीड इंडिकेटर बेखें इं टरम्स अ ग्लोबल डिमांड आप ओल चोड़ के कॉपर प्राइजेस अब कॉपर प्राइजेस के बार भी जून से लेकर आपको बेस एफेक्क का भी बेनेफिट मेलेगा इसलिए मुझे लगता है से जादा वर्सनिंग होना मुझकिल है, stickiness रह सकता है, but directionally from the third quarter of the current financial year, we should start to see material slowdown, both globally as well as in India. गरिमा, absolutely, good morning, right, copper prices की अगर बात करें, 9,000 dollar per turn यहाँ पर decrease, downtrend, drops आते हुए देखने को मिले हैं, लेकिन इस बीच, inflation data, of course, आप यहाँ से कह रहे हैं कि positivity आने वाले महिनों में देखने को मिल सकती है, लेकिन यह जो number आता हुआ दिखा है, RBI के inflation target से यह ज़्यादा है, straight away, fourth straight month, यह inflation target जो RBI ने बनाये थे, उनसे ज़्यादा है, unscheduled repo rate hike अभी-भी हमने देखे हैं और any price hike, any inflation rate hike of above 6%, सीधे तोर पर आगे और interest rate बढ़ने के अनुमान नज़र आते हैं, इंटरेस्स रेट के लिहाद से वैसे भी RBI ने sentiment अनुमान दिये ही थे, क्या लगता है, आगे, क्या कुछ होगा? ठीकि जब RBI ने off meeting hike की fourth make, उनके पास estimate थे, उनके इसलिए वो April month खटम होने तक रुके, उनको जब पता चल गया होगा कि the expectation of main is going to be significantly higher, तो clearly उनोंने decide कि off policy, वो उसके बाद भी कुछ sources में market इंडिकेट किया है, कि one of the reasons RBI ने off policy hike किया था, क्योंकि उनको jumbo hike नहीं करना था June में, लेकिन कल के print के बाद मुझे लगता है June, August और September, बुकि इस time policy October में नहीं September end में आ रही है, तीन consecutive policies में आपको hike दिख सकता है, CRR hike 150 basis को अरड़ी हो चुका है, अनादर 50 basis point is also likely, क्योंकि इस system में liquidity अभी भी काफी comfortable level पे है, अनुसके चलते अभी अनादर consecutive CRR hike आ सकता है, मेरे खुद के expectations के हिसाब से, इस financial year में until September 75 basis point और hike आ सकती, उसके बाद probably RBI will pause, to take a stock कि क्या हो रहा है, हमारे हाइप सो कितना impact है ग्रोथ पर, बिकुज ये inflation अधिकर inflation supply side है, demand side नहीं, तो any rate hikes that take place are only going to kill demand, globally as well as India, इतना इतना advantage इंडिया को है कि इंडिया ने एक crisis over-stimulated zone पे एंटर नहीं किया, इसलिए we have some appetite, we do have some room to take it little more gradually, लेकिन मेरे expectations के हिसाब से 75 basis point hike until September, नन पॉंज ले सकता है RBI to assess growth inflation dynamics क्या हो रहे हैं, and in any case, मेरा खुद के expectation है कि by the time second half आएगा, global slowdown आएगा, जिसका impact दिखेगा commodity prices पर. Okay, बिल्कुल, गरिमा शुक्रिया हमारे साथ जुडने के लिए और inflation data पर अपना नजर या हमारे साथ share करने के लिए, have a nice day to you.